अब मैं ये M762 काफ़ी दिन बाद इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन यार जब इस्तेमाल करता हूँ मज़ा टाइप ही आ गया बिल्कुल। ये स्क्वाड कब ठिली पता तक नहीं चला। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े और intense PUBG the mobile game play video में। और इस मैच में यार मैं वो M762 कई दिनों बाद चला के देखता हूँ। मतलब बीच बीच में जब मजबूरी होती थी मैं चला लेता था, उसके बाद AKM switch कर देता था, लेकिन आज बैरल चलाएंगे पूरे दिन और यार जो ही बंदे ठिलाएंगे उससे मजा टाइप आ जाएगा। खैर फिलहाल मिलिट्री रैली उतरे हैं, मुक्काबाजी करते हुए मैं जमीन में उतरता हूँ और मुठंट मिलती है फिर।
है। एक ही एक का नहीं। <laughs> चल।
और ये बेचारा बंदा जिंदगी में उतरने से पहले ही ठिल जाता है। सोचो मतलब आप उतर रहे हो, पैरासूट खुला है अभी आपका और यार हवा में ही डैमेज होने लग जाए, सोचो क्या दुख होगा उस टाइम पे। और उतरते ही पेटी बन जाए यार, माइनस तो अलग ही लगता है। खैर यहाँ पे जो भी गन वन पड़ी होती है मैं उठाता हूँ और आगे की तरफ बढ़ता हूँ। और अभी के लिए ये MK47 चलाएंगे। देखो यार डैमेज इसका भी बहुत दबा के है, बस बात यही है कि बार बार स्क्रीन तोड़नी पड़ती है गोली चलाने के लिए। खैर जो भी हो मैं आगे बढ़ता हूँ यही लेके। और आगे पूरी जान लगा के गोलियां चल रही होती है। अब देखो मेरे को ठीक से पता नहीं चल पाता कि ये लोग हैं किधर, क्या ये छत पे हैं या नीचे कहीं बैठे हैं। खैर यहाँ पे दरवाजा खुला होता है तो मैं बोलता हूँ यार जो भी हो यहाँ पे घुस जाओ। यहाँ घुस के हम ऊपर जाते हैं और देखो गलत सीन।
बोला था
अब यहाँ पे हमारे भाई आगे भाग जाते हैं और मैं पीछे खड़ा रह जाता हूँ, क्योंकि सीन क्या हो रहा था यार, पीछे से भी फुट स्टेप आ रहे थे। तो मैंने सोचा ठीक है यार पीछे वालों को पकड़ते हैं, लेकिन तब तक यहाँ पे ये कैंपर मिल जाता है। खैर ये अकेला बंदा बाकी होता है अपनी टीम का, यानी कि एक स्क्वाड खत्म हो चुकी है, लेकिन वो बंदे अभी भी बाकी हैं जो पीछे से आ रहे थे।
पूरी प्लान।
और अब ये सस्ता प्री फायर देखो आप जरा। अब मैं प्री फायर देता हूँ यार, दो गोली लग भी जाती है, लेकिन वो बंदा वहां ठीपी पी लेने से हटता नहीं है। खैर मैं जलती बोतल में आग फेंकता हूँ और ऊपर आ जाता हूँ।
और दुख इस बात का है कि यार उसकी पेटी नहीं बना पाऊंगा मैं। और जिस हिसाब से यार गोलियां अलग अलग जगह से चल रही है, मेरे को लगता है ये टीम अलग थी जिन पे मैं प्री फायर पेल रहा था, और जिसको दूर पे नॉक किया वो अलग टीम वाले बंदे थे। खैर एक के फुट स्टेप अभी यहीं से आ रहे होते हैं, भाग रहे होते हैं भाई।
हाँ।
और पूरे दुनिया भर की झाड़ी इस एक जगह पे बिछा रखी है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा। ये बंदा यार इसको खुद को पता नहीं चल रहा होगा कि ये खड़ा कहाँ था, इतनी घनी झाड़ी थी यहाँ पे। खैर ये टीम ऑल डेड हो जाती है, सारे ठिल गए, लेकिन आगे वाले बंदे अभी भी जिंदा हैं जो भाग रहे हैं यहाँ से।
भाई कुत्ता मुझे मार रहा है।
और मैं नहीं चाहता वो लोग भी झाड़ी में गायब हो जाएं। अब भगते भगाते मैं दो बंदे पकड़ लेता हूं, लेकिन एक बंदा न जाने कहां से आता है। और यार इतना खतरनाक फ्लैंक कब मार दिया इस बंदे ने। पूरी टीम यहां आगे की तरफ बैठी है, वो अकेला बंदा पीछे से हमला कर रहा था, बहुत खतरनाक। और यार ये pubg में सप्रेसर के भी अपने ही सीन होते हैं बिल्कुल, अगर लगा दो तो आवाज बढ़िया सी आती है, बिल्कुल मजा आ जाता है आवाज सुन के। लेकिन यार लगाने से मेरे को ऐसा लगता है कि यार रिकॉइल अजीब टाइप का हो जाता है। मेरे को तो ऐसा भी लगता है कि भाई रिकॉइल बढ़ जाता है उल्टा। अब ऐसा कुछ होता नहीं है जहां तक मेरे को पता है, लेकिन यार फीलिंग टाइप आती है, अजीब सा गन चलता है। खैर जो भी हो, इसी के साथ ये चार बंदे यहाँ पे बैठे पड़े थे, चारों की पेटी बन जाती है। म्यूटेंट से जिसको नॉक किया था दूर पे, उसे भी यहीं पकड़ लिया। तो गाड़ी उठा के मैं सीधा चलता हूँ मिल्टा की तरफ। अब मिल्टा पे जाते जाते मेरे को एक बंदा सामने दिखाई देता है। अब मेरे को पक्का नहीं पता कि बैठे कितने लोग हैं यहाँ पे, तो मैं यहाँ गाड़ी रोकता हूँ और देखता हूँ कि क्या पता वो बंदा पीक पाक कर दे गलती से। अब भैया थोपड़ा तो नहीं दिखाते, लेकिन कुछ और फेंक जरूर देते हैं।
नेट कर दिया भाई।
और लोगों को याद कैसे रह जाता है कि यार नेट भी फेंकना है जिंदगी में। मैं तो बस बैठा रहता हूँ, ठीपी पी लेता हूँ और गन पकड़ के रुका रहता हूँ।
अब हमारे भाई को नेट करना तो टाइम पे याद आ जाता है, लेकिन यार भगते टाइम भाई थोड़ा सा लेट कर देते हैं, इसलिए यहाँ पे यह बंदा नॉक पड़ा है, पीछे घिसटते हुए जा रहा है। और यहाँ पे मैं समझ गया था कि इसके बाकी टीममेट आगे पे लड़ाइयां ले रहे हैं, तो उनको पकड़ने के लिए मैं ओपन में भगते हुए जाता हूं। और मैच शुरू हुए हुए जमाना हो चुका है, लेकिन ये बंदा अभी तक बाइसियन चला रहा है। सोचो कितनी सस्ती लूट होगी यहाँ पे। अब ऐसा नहीं है कि यार हर कोई बाइसियन चला रहा होगा, बिल्कुल भी नहीं। ये बंदा M762 चला रहा था। खैर किसी एक को पकड़ लिया है, इन लोगों ने बॉट की पेटी बना दी है, लेकिन यार बॉट की किल ना सही, कम से कम बंदों को तो पेल पाऊंगा। और हाँ, इस बार मेरे को भी नेट के बारे में याद आता है।
नहीं नीचे मत डाल, वही डालना वॉल पे ही हो यार ऊपर।
अब हमारे भाई मेरे को नेट करना सिखा रहे थे, लेकिन मेरे नेट से दो बंदे ठिल जाते हैं।
अबे क्या
और अच्छा हुआ यार दिमाग में आ गई कि भाई नेट भी डालना होता है जिंदगी में, बैग में नेट भी पड़े हैं, नहीं तो यहाँ पे मैं रस करता, ये लोग बैठे पड़े रहते और कुछ भी हो सकता था। खैर इस नेट के लिए जिससे तुम्हारा भाई दो बंदे लपेट लेता है। देखो यार ये सीन तुम्हारे भाई के साथ बहुत ही कम होते हैं, तो लाइक को ठोकना मत भूलना। खैर इसी के साथ मिल्टा खाली हो जाता है और बाइसियन वाले बंदे ठिल जाते हैं बिल्कुल। अगले मैच में चलाएंगे वो बाइसियन। और उसके बाद मैं गाड़ी लेके निकल रहा होता हूँ डिरॉप लूटने, बिल्कुल मुंह पे गिरा होता है। और देखो क्या होता है यहाँ पे। और अब बस एक आखिरी बंदा बाकी है जो कि पेड़ के पीछे है। और यार मानो या ना मानो वो बंदा दुविधा में फंसा है, अपने आप को बचाए या अपने टीममेट्स को।
चल जाएगा। ओके।
अब मैं ये M762 काफी दिन बाद इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन यार जब इस्तेमाल करता हूँ मजा टाइप ही आ गया बिल्कुल। ये स्क्वाड कब ठिली पता तक नहीं चला। थोड़ी सी गोली चलाई कवर में आया, गोली चलाई कवर में आया और टीम खत्म हो गई पूरी। खैर आखिरी बंदे को M4 से पकड़ता हूँ क्योंकि यार रिकॉइल महंगा होता है इस गन का। खैर इनको पेलने के बाद हम निकल पड़ते हैं रोजॉक की पहाड़ी की तरफ। मतलब यही यार रोजॉक की पहाड़ी कहीं पे भी उतरो आना पड़ता ही है एक ना एक बार। तो यहाँ पे आके मैं देख ही रहा होता हूँ कि बंदे हैं किधर आखिर। अब बंदे रोजोक की तरफ तो होते नहीं, लेकिन रोजोक की दूसरी तरफ पूरी टोली बैठी पड़ी है। हाँ, गाड़ी दिखाई देती है सामने एक।
आ रहे भाई। तब से तो इस पे दिया नहीं। पहले तो एम के वो पटका रहे थे अब ये देंगे इस पे।
अब वो लोग स्प्रे देते हैं, लेकिन यार बहुत देर हो चुकी थी तब तक। और ये लोग लेटते भी ऐसी जगह ढूंढ के कि यार पता ही ना चले कहाँ पे लेटे हैं, कुछ दिखाई नहीं दे रहा होता। खैर एक सांप की तो मैं पकड़ के पेटी बना देता हूँ, लेकिन यार एक के अलावा काफी सांप बैठे हैं वहां पे। और यार चाहते ना चाहते हुए ये बॉट हमारी तीस किल करने में मदद कर जाता है। अच्छा हुआ हमारी तरफ आया, नहीं तो यार यहाँ सांप की टोली के बीच में घुसता तो ये लोग पकड़ के पेटी बना देते और तीस किल में कद्दू भी नहीं कर पाता। खैर यहाँ पे ये लोग लेटे पड़े हैं स्मोक की वजह से। मैं गाड़ी लेके यहाँ तक पहुंच जाता हूँ और इनको पता तो है कि हम यहाँ पर हैं, लेकिन ये उठ के हमला नहीं करेंगे। ये लोग जहाँ पे हैं वहीं पे लेटे रहेंगे।
और
और ये लोग थोड़े चालाक टाइप के सांप हैं। जैसे इन्हें पता चलता है कि यार लेट के कद्दू कोई फायदा नहीं है, पकड़े जाना है यहाँ पे, तो एक बंदा उठ के गाड़ी के पीछे जाने की कोशिश करता है, लेकिन यार एम फोर से मैं उसे भी पकड़ लेता हूँ। अब एक आखिरी बंदा बाकी है जो कि दो में से कोई एक चीज करने वाला है। या तो वो लेटा रहेगा, जिंदगी बिता देगा लेट के, या तो भागेगा वो। और अब तो तीनों के तीनों सांपों की पेटी बन गई है, तो यार मेरे को नहीं लगता वो लेटा रहेगा यहाँ पे। अब यार क्या ही फायदा हुआ, जिंदगी भर भाई ने लेट के गेम खेला, कुछ फायदा नहीं हुआ। उसके बाद भाई ने भागने की कोशिश की, फिर भी कोई फायदा नहीं हुआ। उससे बढ़िया यार यहीं पे खड़े होके लड़ाई करते, कम से कम इज्जत के साथ तो लॉबी जाते। खैर जो भी हो, अपने को यहाँ पे चार किल और मिल चुकी है और यार बाकी बंदे भगते हुए जल्दी पकड़ना होगा, नहीं तो ये आपस में लड़ जाएंगे और हो गई फिर तीस किल। तो यहीं पे ड्रॉप हुआ होता है और तीन तीन बग्गी पड़ी है, तो मैं गाड़ी लेके जाता हूँ देखने के लिए।
अबे दिखना नहीं है भाई।
और बग्गी बुग्गी रास्ते में खड़ी पड़ी है और बंदे घरों पे बैठे पड़े हैं। तो यार इनकी पेटी बनाने के लिए मैं उतर जाता हूँ। अब उस बंदे की मैं बंदूक देख पा रहा था यार, गन साफ दिखाई दे रही थी, लेकिन जब मैं गोली चलाता हूँ तब डैमेज कहीं पे नहीं होता। वैसे गन को कैसे डैमेज होगा? खैर मैंने सोचा यार pubg है, इसमें कुछ भी हो जाता है तो क्या पता गन पे भी डैमेज हो जाए, लेकिन होता नहीं ऐसा कुछ फिर।
भीग रही।
और अगर मैं थोड़ी देर और रुकता यहाँ पे तो शायद उसका नेट मेरे पे ही आ रहा था। खैर ये लोग क्या करते हैं, दिमाग लगा के फ्लैंक पेलने की कोशिश करते हैं। और यार शुक्र है इस बंदे का इंटरनेट वापस नहीं आया, नहीं तो यार ये कब आके कब पेटी बनाता हमारी पता भी नहीं चलता। उसी घर पे घूम रहा हूं, बंदा उसी घर पे बैठा है। और कोई तो यहाँ पे एम के चौदह चला रहा है। अब बैरल वगैरह सही है यार, लेकिन एम के चौदह एम के चौदह होती है, तो संभल के रस रुस करना होगा।
आ गया। एक और है। लेफ़्ट से आ रहा है। दो दो है। आ गया राइट राइट से आ रहा है।
अब जोश जोश में मैं प्री फायर हर जगह देता हूँ, यहाँ पे प्री फायर, वहां पे प्री फायर, बंदे खिड़की से कूद रहे हैं वहां पे प्री फायर। और यार प्री फायर देते देते जब असली फायर देने की टाइम आती है ना, जहाँ पे गोली सही में काम आने वाली है, वहां पे रिलोड पे चल जाती है गन। खैर आखिरी बंदा था, पकड़ लिया उसे हमारे भाई ने, और इसी के साथ ये एम के वाले बंदे भी सारे खत्म हो जाते हैं। तो करना क्या था, इधर उधर मैं दोबारा गाड़ी घुमाता हूँ, और अब तो वैसे भी गिने चुने बंदे बाकी हैं। अगर मैं हर एक बंदे को पकड़ लेता हूँ तो तीस किल गेम प्ले बनेगा, और अगर एक भी बंदा आपस में लड़ के ठिल जाए तो तीस किल गेम प्ले का सपना यहीं टूट जाएगा। खैर कुछ बंदे आगे ही बैठे हैं।
ओ भाई।
और हमेशा की तरह सामने वाले बंदों को याद आ जाता है कि यार नेट करना होता है जिंदगी में, लेकिन यार मैं वही कर रहा हूँ, टीपीपी ले रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ, लेकिन नेट की कोशिश भी नहीं कर रहा हूँ। खैर अब एम के पड़ी है यार, तो ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं।
और यहाँ पे मैं दोबारा से वही सीन कर रहा होता हूँ, जहाँ पे बंदा दिखा वहाँ पे दबा के प्री फायर। खैर ये बंदा सामने ही बैठा है और यार ये कहीं पे भगने नहीं वाला, और इससे पहले कि प्री फायर दे दे के मेरी सारी गोली खत्म हो जाए, इसको तमीज से जाके पास जाके पकड़ना होगा, नहीं तो यार वो तो वहां बैठ के जिंदगी बिता देगा और आखिरी बंदा कहीं और ठिल जाएगा।
आजा।
और अब बस एक आखिरी बंदा बाकी है, लेकिन देखो आखिरी बंदा बाकी है इसका मतलब ये नहीं कि बन गया थी स्किल गेम प्ले, क्योंकि कई बार क्या होता है बंदे जोन से ढिल जाते हैं। कई बार तो क्या जब नेट धोखा देता है तब बंदे जोन से ढिल जाते हैं। तो मैं नहीं चाहता यार ये बंदा जोन से ढिल जाए, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहता कि यार मैं ओपन में भगते हुए जाऊं और वो कहीं लेट लूट के मेरी पेटी बना दे। तो करना क्या था, यही सबसे बड़ा और ऊंचा घर है, हम इस पे थोड़ी देर बैठते हैं, हर तरफ देखते हैं कि यार बंदा है किधर। मेरे को लग रहा था ये नदी से तैरते हुए पहुंचेगा अभी, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं, जोन आ जाता है लेकिन वो दिखाई नहीं देता। फिर हमारे भाई ऊपर चढ़ते हैं छत के।
छत में चढ़ जाऊँ?
अब यहाँ जिंदगी में छत पे चढ़ना खतरे से खाली है नहीं बिल्कुल। देखो सोचो हम दोनों के दोनों छत पे चढ़े हैं और वो बंदा कहीं लेट के एक ही सपरे में दोनों को पकड़ ले तो गड़बड़ हो जाएगी। तो मैं यहीं नीचे रुकता हूँ, हमारे भाई छत पे जाते हैं बंदा ढूंढने, और देखो छत से आखिर में बंदा ढूंढना जो कि लेटा पड़ा हो, इतना मुश्किल काम होता नहीं है। तो मैं भी यहीं से देख रहा होता हूँ। अब बस एक ही जगह बाकी है जहां पे ये लेटा हो सकता है, वो है सामने की तरफ, क्योंकि हमारे पीछे की तरफ से जोन आ चुका है और मेरे को लग नहीं रहा वो पीछे होगा बंदा। तो हमारे भाई थोड़ी देर टाइम बिताते छत में और आखिरकार बंदा मिल जाता है।
हाँ दिख गया, वहीं है सामने।
Enemies ahead.
सांप बना हुआ।
और आखिरकार, आखिरकार जाके मैं बढ़ रहा हूं अपने तीसवें किल की तरफ। अब देखो सीन क्या होता है, वो कहीं सामने लेटा पड़ा है और मेरे पे एम के चौदह पड़ी है, तो क्यों ना यार इसको स्नाइपर की तरह इस्तेमाल किया जाए।
फोर एक्स है।
लग रही है उसे।
अब मैं ये S L R S K S mini चौदह ज़्यादा चलाता नहीं हूँ, लेकिन यार एम के चौदह की कुछ अलग ही बात है। मतलब यार जब लगती है ना गोली, साफ पता चलता है कि भैया जोर से डैमेज हुआ होगा। तो इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है और आखिरी बंदा ठिला नहीं जोन से। अब देखो अगले जोन के लिए रुकते तो क्या पता क्या हो जाता, इसलिए टाइम रहते ही मैं सांप को पकड़ लेता हूँ और इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वो M762 से जो स्क्वाड वाइप करी थी और ये एम के चौदह से जो आखिरी बंदे को पेला, इन सब चीजों के लिए यार एक लाइक ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, क्योंकि तुम्हारा भाई ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले दौड़म भागी, उल्टा क्यों बोल रहा हूँ, भागम दौड़ी वाले गेम प्ले करता रहता है। तुम्हारे भाई का बस एक ही चीज है जिंदगी में, एक ही मकसद है, भगते रहना, भग भग के 30 किल से ज्यादा करना कैसे भी। और अगर 30 किल हो जाए तो यार 40 के लिए भगना। अब देखो किल की लालच कुछ ऐसी चीज है, जितना भी हो उतना ही कम पड़ता है। वैसे सारी लालच एक ही चीज होती है। खैर आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। कल मिलते हैं, बाय बाय।